आज निफ्टी में वापस से एक पुल बैक देखने को मिला और लोअर लेवल की बाइंग यहां पर देख, देखने को मिली, जिसमें कि ज्यादातर इन जो स्टॉक्स हैं उनमें बाइंग मोमेंटम रहा। खासतौर से अगर देखा जाए तो Reliance Industries, Infosys, ICICI, HDFC, State Bank यानी बैंकिंग काउंटर यहां पर ज्यादा सपोर्ट करते हुए नजर आए और आज निफ्टी पॉजिटिव क्लोज होने में कामयाब रहा। निफ्टी की क्लोजिंग उन्नीस हज़ार सैंतालीस के पास हुई, एक सौ नब्बे पॉइंट पॉजिटिव रहा। सेंसेक्स की क्लोजिंग 63,782 के पास हुई और लगभग 600 पॉइंट तेजी के साथ बंद हुआ। बैंक निफ्टी में भी आज यहां पर 42,780 की क्लोजिंग देखने को मिली, 202 पॉइंट की रैली रही और छह दिनों की गिरावट के बाद market आज पॉजिटिव यहां पर वापस रिवर्ट करता हुआ नजर आया। पूरे सेक्टर में अगर देखें FMCG, pharma, banking, PSU, power, इन सभी में एक बाइंग मोमेंटम बना रहा। सिर्फ मीडिया एक काउंटर ऐसा रहा जिसमें कि थोड़ी profit बुकिंग अभी भी देखने को मिली। एक बार यहां पर अगर data को समझने की कोशिश करें तो आज के जो लूजर्स रहे उसमें doctor Reddy laboratories, Asian Paint, UPL, ये ऐसे काउंटर रहे जो कि निगेटिव क्लोज होते हुए नजर आए। फिलहाल अभी ओआई data को यहां पर देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि 19,000 और 18,800 की स्ट्राइक में अच्छा खासा पुट साइड से यहां पर ओआई बिल्डअप होता हुआ नजर आ रहा है और साथ ही 19,200 और 19,300 की स्ट्राइक पे call साइड से अच्छा खासा ओआई बनता हुआ नजर आ रहा है। यानी कि ये अब नेक्स्ट जो दायरा रहेगा निफ्टी का वो ये नजर आएगा। फिलहाल आज इंट्राडे के मोमेंटम चार्ट को देखते हैं तो यहां पर थोड़ा सा जो शॉर्टर पीरियड मूविंग एवरेजेस है जैसे फाइव डेज और टेन डेज, उनमें एक बाइंग मोमेंटम दिख रहा है और मोमेंटम इंडिकेटर में अगर इंट्राडे चार्ट पे पंद्रह मिनट का चार्ट देखते हैं तो आपको आरएसआई, एमएसीडी भी बाइंग जोन में दिखाई देंगे। फिलहाल एक बार रेजिस्टेंस यहां पर देखते हैं तो उन्नीस हजार एक सौ और उन्नीस हजार दो सौ पचास ये दो रेजिस्टेंस यहां पर निकल कर देखने को मिल रहे हैं। सपोर्ट की बात करें तो उन्नीस हजार आज होल्ड करता हुआ नजर आया, लेकिन फिर भी एक उन्नीस अठारह हजार नौ सौ यहां पर सपोर्ट के तरीके से काम करेगा। अगले कुछ सेशन को अगर देखते हैं तो थोड़ा सा पुल बैक और देखने को मिल सकता है और वापस पावर, पीएसयू और फार्मा, एफएमसीजी इनमें फिर से बाइंग मोमेंटम रहेगा, लेकिन ऑटो, टेलीकॉम और IT में थोड़ी profit बुकिंग देखने को मिल सकती है।